आज पाँच फरवरी के इस सेशन में Fitter Fighter चैनल की तरफ से सभी स्टूडेंट का बहुत बहुत स्वागत है। किसी भी एग्जाम में पास करने के लिए हमें क्या ज़रूरी है? तो किसी भी एग्जाम को पास करने के लिए हमें दो काम ज़रूरी है। नंबर एक, पढ़ाई लगातार करना है। हम कैसे पढ़ाई लगातार करेंगे? तो हम अपने चैनल Fitter Fighter पर हर दो तीन दिन में एक वीडियो अपलोड कर रहे हैं, उसको देख करके आप पढ़ाई लगातार कर सकते हैं, या फिर आपके पास जो बुक्स हैं उसका टाइम टेबल बनाइए और टाइम टेबल के हिसाब से आप पढ़ाई कीजिए, क्योंकि हमें पढ़ाई लगातार करनी पड़ेगी। अगर हम पढ़ाई लगातार नहीं रखेंगे तो हमारा जो रूटीन होता है वो बिगड़ जाता है। तो सबसे पहले हमें लगातार पढ़ाई करनी है। और दो नंबर पे जो उन्होंने दिया है कि सभी टाइप के प्रश्न करें, तो आप स्टूडेंट यदि आपको जानकारी ना हो तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो एग्जाम होता है हमारे एग्जाम में तीन टाइप के प्रश्न आते हैं। तो हमें सभी टाइप के प्रश्नों की तैयारी करनी है, चाहे वो ऑप्शनल हो। जैसे मैं दिखा देता हूँ कि इसमें तीन टाइप के प्रश्न आते हैं एग्जाम में, जो मैंने इधर लिख के बताया है आपको कि नंबर एक पर ऑप्शनल प्रश्न आते हैं जिसमें हमें ऑप्शन को चॉइस करना पड़ता है। जो ऑप्शनल प्रश्न आते हैं वो सबसे सरल क्वेश्चन होते हैं, उनमें हमें कोई दिक्कत नहीं होती है। यदि हम कंटिन्यू लगातार पढ़ाई करते हैं तो हमें इन क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ऑप्शनल क्वेश्चन के वीडियो मैंने अपने चैनल पर बनाए हैं, अपलोड किए हैं, तो आप चाहें तो हमारे चैनल पर जाकर के उन ऑप्शनल वीडियो की प्रैक्टिस कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पे मैंने मैचिंग क्वेश्चन दिया है कि जो मैचिंग क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं, तो इसकी वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर बनाई है, Fitter Fighter चैनल पर अपलोड की है। और तीसरे नंबर पे जो फिगर से रिलेटेड प्रश्न है उसकी वीडियो मैं आज बना रहा हूँ। आज आपको सारा मैं बताऊंगा कि किस तरीके से हम मैचिंग वाले क्वेश्चन करते हैं। और इन सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने के लिए यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो हम हमारे Fitter Fighter फैमिली के आप सदस्य बन चुके हैं। तो आइए हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और प्रैक्टिस करते हैं। तो हमें लगातार प्रैक्टिस करनी है और सभी टाइप के क्वेश्चन पढ़ने हैं, तो आपका सिलेक्शन होना हंड्रेड परसेंट तय है। हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, जैसे इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं कि इसमें ए बी सी डी कई जगह पे लिखा हुआ आप देख सकते हैं। इसमें इधर पे ए लिखा हुआ है, इधर पे देखिए इधर ऊपर बी लिखा हुआ है, इधर सी लिखा है, इधर डी लिखा है। तो इस टाइप का फिगर बना होगा। उसमें चार ऑप्शन रहे होंगे कि उसमें ये पूछा जाएगा कि रेचिट, जो रेचिट है वो किस अल्फ़ाबेट से दिखाया जा रहा है। ऑप्शन रहेगा ए बी सी डी। तो हमें सबसे पहले इनको पढ़ना पड़ेगा, अपनी बुक से पढ़ना पड़ेगा या हमारे चैनल पर जाकर वीडियो देखना पड़ेगा। तो रेचिट जो होता है सबसे पीछे रहता है, इधर रेचिट होता है जिससे हम प्रेशर को मेंटेन करते हैं। ये जो स्पिनर निकला हुआ है बाहर, तो इसको प्रेशर मेंटेन करने के लिए हम रेचेट से प्रेशर को लगाते हैं, जो सबसे पीछे इधर है, तो इसका डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। अब मुझे और भी फिगर के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें बताना है। जो 25 से 50 होता है ये माइक्रोमीटर का साइज होता है, जो 25 एम एम की रेंज में पाया जाता है। तो हमारा साइज कहाँ पर लिखा जाता है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो ये फ्रेम पर लिखा जाता है। ये फ्रेम किस शेप में होता है, ये सी शेप में होता है। ये जो एफ है, ये एफ और जी दिखाया गया है, एफ और जी, ये हमारी एनबिल, एनबिल ये, ये हिस्सा होता है, एनबिल होता है, ये स्पिंडल का आगे वाला हिस्सा होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ।
इसमें जो स्पिंडल के आगे वाला हिस्सा है ये, वो ये एनविल वाला हिस्सा, ये ब्लैक ब्लैक आपको दिख रहा होगा, एक कार्बाइड टिप होती है। जब हमारी ये दोनों सतह जो है जॉब की सतह पर टकराती है तो उनके घिसने का डर रहता है, इसलिए कार्बाइड टिप लगा देते हैं। एच स्पिंडल है जो अंदर बाहर होता है, और अंदर बाहर कैसे होता है, नट बोल्ट के सिद्धांत पर आधारित हो। जिस तरीके से हम बोल्ट को नट में कसते हैं तो अंदर बाहर होता है। सी जो है ये सिल्यू है, सी को सिल्यू दर्शा रहा है। ये थिम्बल है, ये थिम्बल का कोई कोड वर्ड नहीं लिखा गया है तो अपन चाहें तो अलग से लिख सकते हैं। जो चैम्फर हिस्सा होता है इसे हम थिम्बल कहते हैं। तो इससे ये जो है ये लॉकिंग स्क्रू है। तो इस तरीके से सारे पॉइंट मैंने आपको बता दिए हैं एक एक करके। हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, तो इसका जो मैं बताता हूँ, ये बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर है, इसके द्वारा हम पाँच मिनट की एक्यूरेसी में किसी कोण को चेक कर सकते हैं। अब मैं इसको बता देता हूँ, जो एफ है, एफ हिस्सा है इसका, ये स्टॉक होता है, सी जो ब्लेड होता है, इसके बाद इसमें जो जी है ये मेन स्केल डिस्क रहता है, इसमें जो ई है ये मेन स्केल को दिखा रहा है, जी डिस्क को दिखा रहा है, और डी है जो डायल को दिखा रहा है। इसके बाद ये ये जो बीच वाला हिस्सा है, ई वाला हिस्सा है, ये हमारा डायल वाले हिस्से को दिखा रहा है, जिसमें ये डी बर्नियर स्केल बना हुआ है। और बीच में जो बी है ये लॉकिंग स्क्रू को दिखा रहा है, क्योंकि जो हमारा ई है जो ये डायल घूमता है, जिसमें जो हमारा बर्नियर स्केल छोटा वाला डी नंबर पर बर्नियर स्केल बना हुआ है। तो इस तरीके से सारे पार्टों के मैंने नाम बता दिए। एक क्वेश्चन और मैं इसमें बता देता हूँ कि ब्लेड के जो दोनों सिरे होते हैं, एक पैंतालीस डिग्री पर बना होता है और एक साठ डिग्री पर बना होता है। एक हिस्सा साठ डिग्री पर होता है, एक पैंतालीस डिग्री के, दोनों अलग अलग कोण में बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, थर्ड क्वेश्चन। इस चित्र का नाम आपको समझना है दोस्त। ये हम चित्र इसलिए बता रहे हैं क्योंकि यदि आप चित्र समझ जाओगे तो आप क्वेश्चन करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। इसीलिए हमें तीन टाइप के क्वेश्चन करना है, ऑप्शनल क्वेश्चन, एक है मैचिंग क्वेश्चन और ये फिगर वाले क्वेश्चन। तो ये फिगर में जो बना हुआ है, इसमें जो बना हुआ है इसका नाम है थ्री पॉइंट इंटरनल माइक्रोमीटर, क्योंकि इसमें नीचे जो है तीन लेग होते हैं इस तरीके से, एक इस तरफ निकलता है, एक इस तरफ निकलता है, एक इस तरफ निकलता है। तीनों जो होते हैं एक सौ बीस डिग्री में बने होते हैं, इसे हम थ्री पॉइंट इंटरनल माइक्रोमीटर कहते हैं। सारे पार्ट वैसे ही हैं, जैसे ये है जो रैचेट है, जो बी है ये थिम्बल है, और इसके बाद जो सी नंबर पे है ये स्लीव है, इसके बाद ये नीचे स्टॉक है, और इसमें थ्री पॉइंट जो तीन लेग निकले हुए हैं, एक लेग, दो लेग और तीन लेग। इससे हम किसी अंदरूनी व्यास को यह चेक कर सकते हैं। थ्री पॉइंट इंटरनल माइक्रोमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन, ये जो बना हुआ है इसको हम कहते हैं बर्नियर डेप्थ गेज। इसमें देखिए एक दो स्केल एक स्केल बने हुए हैं, एक स्केल जो है बर्नियर स्केल है और जो है मेन स्केल है। इन दोनों स्केलों से हम इसकी रीडिंग जो है गहराई की रीडिंग चेक कर सकते हैं, इसे बर्नियर डेप्थ गेज कहते हैं। और इसमें ये लॉकिंग स्क्रू बने हुए हैं डी नंबर पे, ये ये नंबर पे फाइन एडजस्टिंग स्क्रू है, ये है सी मेन स्केल है, ये बर्नियर स्केल है बी नंबर पे, और ई नंबर पे जो है बेस है, ये बेस का काम करता है, इसका नाम होता है बर्नियर डेप्थ गेज। इससे हम गहराई को चेक कर सकते हैं।
इसके बाद फाइव नंबर पे जो आया है, इसे, इसका क्वेश्चन बहुत ही एग्जाम में आता है, इसे बोलते हैं स्मॉल इनसाइड माइक्रोमीटर। सबसे पहले हम ये कैसे समझेंगे कि ये बर्नियर कैलिपर है कि माइक्रोमीटर है, जिसमें हमारा थिम्बल होता है वो माइक्रोमीटर होते हैं। जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में अभी दिखाया बर्नियर डेप्थ गेज, इसमें देखिए इसमें थिम्बल नहीं है, इसमें दो स्केल है, एक बड़ा वाला जो है ये दिखा रहा हूँ मैं, ये मेन स्केल है और ये छोटा वाला है बर्नियर स्केल है। तो दो स्केलों के अंतर पर जो आधारित होता है उसे हम बर्नियर कैलिपर के नाम से जानते हैं, और जो नेक्स्ट में है जो नट बोल्ट के सिद्धांत पर आधारित होता है इसे माइक्रोमीटर कहते हैं। इसमें देख, दिखा देता हूँ मैं, ये दोनों निप्स होते हैं, ये दोनों निप्स जब टकरा जाते हैं एक दूसरे से, इस तरीके से मैं बना के दिखा देता हूँ। तो इसकी जो मोटाई रहती है पाँच एम एम रहती है, जब टकरा जाते हैं दोनों थे तो इससे पाँच एम एम से कम साइज के स्लॉट की इनसाइड माप नहीं ली जा सकती, अर्थात सबसे छोटी से छोटी जो इसकी माप होती है वो पाँच एम एम होती है। इसमें ये जो है ये एडजस्टेबल वाला जो जबड़ा है और ये फिक्स वाला जबड़ा है, ये जो सी नंबर पे लिखा हुआ है ये स्लीव है, और बी नंबर पे जो थिम्बल है इसके पीछे रैचेट होता है इधर पे, और इधर पे लॉकिंग स्क्रू रहता है जो ए नंबर पे लिखा हुआ है, इसे बोलते हैं small inside micrometer. Next question six number पे, ये जो कुछ चित्र बना हुआ इसका नाम आप सोचिए, मैं इसका नाम बताता हूँ, आपने सोच लिया होगा इसका नाम, क्योंकि आपको भी क्वेश्चन का चित्र से नाम आ जाना चाहिए, तो नाम जब आ जाएगा तो क्वेश्चन भी आ जाएगा आपको कि क्या नाम होता है, क्या काम होता है इसका, क्योंकि सबसे मेन काम होता है नाम का। क्योंकि कई बार जो भी मैंने सुना है कई बच्चों से कि हम पढ़ते हैं और उसके हमें नाम भूल जाते हैं, तो मेन हमें कमांड्स जो बनाना है वो नाम पर बनानी है, तो इसे हम बोलते हैं, इसका नाम है ट्यूब माइक्रोमीटर। देखिए इसमें थिम्बल बना हुआ है और इसमें स्लीव बना हुआ है, इसलिए माइक्रोमीटर रेचेट बना हुआ है पीछे, तो ये फ्रेम बना हुआ है। इसमें देख लीजिए इसकी जी एनविल है और ये स्पिंडल है, देखिए कितने डिग्री का कोण बना रहे हैं आप देख लीजिए इस तरीके से, तो ये 90 डिग्री का कोण बना रहे हैं, इसीलिए इसका नाम होता है ट्यूब माइक्रोमीटर। ये पाइप की थिकनेस या बाल थिकनेस चेक करता है, उसका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये 90 डिग्री जो मैंने बताया है, ये क्वेश्चन हमेशा आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंथ क्वेश्चन, इसको हम बोलते हैं डिस्क माइक्रोमीटर। देखिए इसमें जो हमारा माइक्रोमीटर है सेम है बिल्कुल, थिम्बल है, स्लीव है, रैचेट है, फ्रेम है, फ्रेम पे साइज लिखा हुआ है जीरो से पच्चीस, अर्थात ये माइक्रोमीटर जो है ये जीरो से पच्चीस वाला माइक्रोमीटर है। इसमें देखिए इसमें जो हमारा एनविल, एनविल के सामने एक डिस्क लगी हुई है और इधर स्पिंडल के सामने भी डिस्क लगी हुई है, तो इससे हम किसी चौड़ी सतह पर, फ्लैट सतह पर इस ये क्या सपोर्ट इससे अच्छा मिल जाएगा, इससे हम पेपर की मोटाई को चेक कर सकते हैं, इसलिए हम इसे पेपर गेज माइक्रोमीटर या डिस्क माइक्रोमीटर के नाम से भी जानते हैं। तो डिस्क माइक्रोमीटर का उपयोग पेपर की मोटाई चेक करने के लिए करते हैं। और जितने भी माइक्रोमीटर होते हैं सबकी लिस्ट काउंट मीट्रिक प्रणाली में zero point zero one M M होती है और ब्रिटिश प्रणाली में zero point zero zero one inch होती है, हमेशा ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये, ये माइक्रोमीटर जो है इसमें स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर है। इसमें देखिए एनविल की जो ये एनविल का हिस्सा है, ये हिस्सा और ये वाला हिस्सा है, दोनों भी ग्रुप में बने होते हैं। ये जो कोण होता है ये कोण चूड़ी पर निर्भर करता है। इससे हम चूड़ी का पिच डायमीटर चेक करते हैं, इसे हम पीडी कहते हैं। तो पिच डायमीटर जो होता है ये आभासी व्यास होता है, ये हमेशा एग्जाम में आता है, काल्पनिक व्यास होता है। ये चूड़ी जैसे मान लीजिए मीट्रिक थ्रेड है साठ डिग्री की है, तो इसके हिस्से हमें साठ डिग्री में बनाना पड़ेंगे। यदि हमारी बीएसपी थ्रेड है पचपन डिग्री होती है इसका कोण, तो हमारे ये हिस्से हमें पचपन डिग्री के बनाना पड़ेंगे। और पूरा सिस्टम जो होता है सेम बिल्कुल यानी कि माइक्रोमीटर के समान ही होता है। ये देखिए इसमें पीछे जो है रेचेट दिया गया है, सब कुछ दिया गया है। नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन हम करते हैं। ये नाइन्थ क्वेश्चन में फिर समझना पड़ेगा आपको, ये हमारा मेन स्केल है, वर्नियर स्केल है, और जब दो स्केलों पर जो आधारित होता है उसे हम वर्नियर कैलिपर कहते हैं। तो वर्नियर कैलिपर में देख लीजिए ये बाहरी माप लेता है, ये अंदरूनी माप लेता है, ये ये हिस्सा अंदरूनी माप लेता है और ये गहराई की माप लेता है। तो ये तीनों आपको ध्यान रखना है। इसमें जो हमारे वर्नियर स्केल से जो जुड़े होते हैं, ये हमारा वर्नियर स्केल है, तो इससे जो मूवेल होता है, तो हमारा जो सी वाला हिस्सा ये मूवेल है, और जो एफ है इससे ये लॉकिंग स्क्रू है, ये लॉकिंग कर सकते हैं हम। तो इस तरीके से हमारा वर्नियर कैलिपर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, दसवां क्वेश्चन। ये जो है इसमें डेप्थ चेक कर रहा है। अभी अभी मैंने एक वर्नियर डेप्थ गेज बताया था, तो ये डेप्थ माइक्रोमीटर है। इसमें देखिए इसमें हम गहराई को चेक कर रहे हैं। ये नीचे पे स्टॉक बना हुआ है, इसमें नीचे गहराई निकल रही है इस तरीके से, तो गहराई चेक कर रहे हैं। लेकिन ये माइक्रोमीटर है क्योंकि इसमें देखिए थिम्बल बना हुआ है और ये स्लीव बना हुआ है, तो ये डेप्थ माइक्रोमीटर जो होता है इसमें जो है रीडिंग पड़ी जाती है, उल्टी रीडिंग पड़ी जाती है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। और ये चित्र देख लीजिए गहराई में जाएगा और किसी भी स्लॉट की गहराई को चेक कर सकता है zero point zero one M M की एक्यूरेसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ क्वेश्चन, ये जो है ये हमारा गेज बना हुआ है क्योंकि इसमें कोई भी एम एम के निशान नहीं होते हैं। गेज, ये जो गेज होता है इसकी रीडिंग हम वर्नियर प्रोटेक्टर से लेते हैं, लेकिन इस गेज का नाम आपको समझना पड़ेगा। कैसे आप समझ सकते हैं, इस गेज में दो ब्लेड हैं, एक स्टॉक है, ये स्टॉक है और ये दो ब्लेड हैं, तो इसलिए हम इसे जो इस बेवल गेज को हम बोलते हैं यूनिवर्सल बेवल गेज। यदि हमारा साधारण बेवल गेज होता है तो उसमें एक स्टॉक होता है, एक ब्लेड होता है। यदि दो ब्लेड हो जाते हैं और एक स्टॉक रहता है तो उसे हम यूनिवर्सल बेवल गेज या कॉम्बिनेशन बेवल गेज के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट ट्वेल्थ क्वेश्चन देखिए, ये इसमें जो हमारा ये चित्र हमने जो बनाया है, अभी अभी हमने बताया था vernier bevel protractor. Vernier bevel protractor को हम प्रोटेक्टर से समझेंगे। प्रोटेक्टर का मतलब होता है चांदा। चांदा जो होता है वो कोण को चेक कर सकता है, माप सकता है पाँच मिनट की एक्यूरेसी में, उसकी लिस्ट काउंट पाँच मिनट होती है। तो इसमें देखिए इसमें कोण को चेक किया जा रहा है, किस तरीके से हम चेक कर रहे हैं। ये हमारा स्टॉक है, इसमें बेस दे दिया है, और ये देखिए डिग्री में हमारा एक किनारा डिग्री में बना हुआ है, ये डिग्री में बना हुआ है, तो ये हमारा जो ब्लेड है ये इस, इस तरफ से सट रहा है और हमारा स्टॉक इधर सट रहा है। तो देखिए उसी कोण में, जैसे मान लीजिए कोई कोण है तो उसी डिग्री में, जैसे मान लीजिए पचपन डिग्री में है तो हमारा ये पचपन डिग्री में है, तो ये हमारा स्टॉक पचपन डिग्री में रहेगा और ब्लेड भी हमारा इधर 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 सट जाएगा। तो इस तरीके से हम कोण को चेक कर सकते हैं। तो ये हमने जॉब में लगा के आपको दिखा दिया। नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन, ये जो है ड्रिल का चित्र बना हुआ है। तो ड्रिल में ये हमारा जो नीचे दिखाया जा रहा है ये ड्रिल, तो ये पॉइंट एंगल को दिखाया जा रहा है, जो ए से दिखाया जा रहा है। साधारण कार्य के लिए 118 डिग्री का पॉइंट एंगल रखा जाता है। ये ड्रिल जो सेंक है सीधी सेंक है, ये स्ट्रेट सेंक में ड्रिल है, ये इसे हम हैंड ड्रिल कह सकते हैं, इसे मशीन ड्रिल हम नहीं कहेंगे क्योंकि मशीन ड्रिल में जो सेंक होती है वो टेपर सेंक होती है और मोस्ट टेपर में बनी होती है। जो फ्लूट इसमें बने हुए हैं वो हेलिकल फ्लूट बने हुए हैं और इसके ऊपर जो ये पट्टी सी दिख रही है मोटी सी, इसे हम मार्जिन कहते हैं। मार्जिन से हमारे होल की फिनिशिंग अच्छी आती है। बीच में जो है इसमें वेब नहीं दिखाया गया, मैं वेब दिखा देता हूँ। जो वेब रहता है वो नीचे पतला रहता है, नीचे ऐसे इस तरीके से रहता है, ऊपर इसकी मोटाई ज़्यादा होती है, नीचे पतला होता है। बीचों बीच एक रॉड होती है जो ऊपर मोटी होती है और नीचे पतली होती है, इसे हम वेब कहते हैं। तो इस तरीके से हम समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदहवें नंबर पे जो है फाइल दिखाई गई है, ये फाइल आपको समझना पड़ेगी। डबल कट फाइल है जिसमें दांते देखिए सत्तर डिग्री के कोण में कटे हुए। तो एक अपकट दांता होता है, इसमें एक ओवर कट दांता होता है। तो ओवर कट जो होते हैं वो साठ डिग्री के होते हैं और अपकट दांते सत्तर से अस्सी डिग्री के कोण में होते हैं। ये डबल कट फाइल होती है। ये टैंग है, ये टैंग है, ये फेस होता है ऊपर जिस पर दांते बने हुए, इसका एज नहीं दिखाई दे रहा, मैं एज बना के आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से एज होती है, इसका पॉइंट आगे वाला ऐसा होता है, एज पे सिंगल कट दांते होते हैं इस तरीके से। तो इधर इस हिस्से को हम हील कहते हैं, जो मुड़ावदार वाला हिस्सा होता है इसे हील कहते हैं और ये इस तरीके का रहता है। और बीच वाले हिस्से को हम, बीच वाला हिस्सा जो रहता है ये, ये हिस्सा, इस पर इधर साइज लिखा जाता है इसका। ये शोल्डर, दोनों शोल्डर, ये दोनों शोल्डर हैं, मैंने इसको हील बोल दिया मिस्टेक से, सॉरी। ये जो दोनों शोल्डर रहते हैं, शोल्डर के बीच वाले हिस्से को हम हील कहते हैं, जो मैंने बीच में बनाया है। इस पर फाइल का साइज लिखा जाता है। रफ फाइल है तो रफ लिखा जाएगा, फिनिश फाइल होगी तो फिनिश लिखा जाएगा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन में देखिए हम फाइलिंग दिखाई गई है, इसमें एक जॉब बना हुआ है हमारा। थोड़ा सा सही चित्र वैसे समझ में नहीं आ रहा होगा तो मैं बना के दिखा देता हूँ। इस तरीके से हमारा जॉब रहता है और इस तरीके से फाइलिंग हो रही है, एक हाथ आगे है एक हाथ पीछे है। तो इस तरीके से हम फाइल को एक एरो आगे की तरफ जा रहा है एक पीछे जा रहा है, तो हम फाइल को रेसिप्रोकेटिव मोशन में चलाकर फाइलिंग करते हैं और जॉब को बाईस में बांधा जाता है। एक हाथ आगे रहता है एक हाथ इसमें पीछे रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो है ये माइक्रोमीटर की रीडिंग बनी हुई है। तो रीडिंग मैं कई बार अपने पुराने वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन एक बार फिर से बता देता हूँ किस तरीके से हम रीडिंग पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमें ऊपर के मेन स्केल को पढ़ना है। तो मेन स्केल में देख लीजिए पाँच और पाँच दस, दस के बाद तीन खाने हमें और दिख रहे हैं, तो तेरह एम एम हमारा ये हो जाएगा, तेरह पॉइंट जीरो जीरो। तेरह के बाद फिर नीचे देखिए एक सब डिवीजन दिख रहा है, लेकिन हमें आगे से सब डिवीजन नहीं पढ़ने हैं, हमें तेरह के आगे पढ़ना है। तो एक दिख रहा, एक सब डिवीजन, तो एक सब डिवीजन पॉइंट फाइव जीरो। अब हमें देखना है कौन सी लाइन जो है हमारी ये डेटम लाइन की सीध में तो ये दस वाली लाइन तो बहुत नीचे है और पर और ऊपर जाते हैं, तो ये हमारी देख लेते हैं, ये इसमें हमारी ये ग्यारह बारह तेरह, तेरहवीं लाइन के आगे है, तो हमें आगे वाला नहीं तेरह ही मिलाना पड़ेगा। पॉइंट वन थ्री तेरह के आगे है, कोई भी लाइन इसमें मैच नहीं कर रही, लेकिन तेरह के थोड़ा आगे है, तो तेरह, तेरह का पॉइंट वन थ्री हो जाएगा, क्योंकि इसके एक खाने का मान point zero one M M होता है, तो पॉइंट जीरो वन एम एम का तेरह में गुणा करेंगे तो पॉइंट वन थ्री आ जाएगा। हम इसको ऐड कर देंगे तो हमारा टोटल आंसर आ जाएगा thirteen point six three M M, इसका आंसर आ जाएगा। अब ये माइक्रोमीटर में यदि फ्रेम दिख रहा होता तो हम समझ जाते, यदि जीरो से पच्चीस वाला होगा तो हमारी रीडिंग तेरह पॉइंट सिक्स थ्री होगा, और यदि पच्चीस से पचास वाला माइक्रोमीटर होगा जो हम फ्रेम पर देखेंगे तो पच्चीस एम एम हमें इसमें ऐड करना पड़ेगा। ये फ्रेम से देखकर हम पहचान सकते हैं। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, ये डायल कैलिपर है जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था, जो मैंने तीन फरवरी को अपलोड किया था। तो आज मैं पाँच फरवरी को जो वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उसमें उसका चित्र दिखा रहा हूँ कि डायल कैलिपर में जो हमारा बर्नियर स्केल होता है, बर्नियर स्केल में एक डायल लगा रहता है जिससे इसकी एक्यूरेसी जो है अच्छी आ जाती है। इसकी लीस्ट काउंट जो है तो zero point zero one M M होती है। इसमें हमें निशान मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि इसमें सुई लगी रहती है, तो सुई के सामने की लाइन को हम देख लेते हैं और उसमें जीरो पॉइंट जीरो वन का गुणा करके हम रीडिंग निकाल सकते हैं। वैसे ही सेम आउटर जो है, इनर जो है और ये इनर जो है, ये डेप्थ रोटर सारे होते हैं। मेन स्केल सेम रहता है, लॉकिंग स्क्रू सेम रहता है, बस अंतर केवल इतना होता है कि जो बर्नियर स्केल होता है उसकी जगह पे डायल आ जाता है, जिससे मिलाने में दिक्कत ना हो। अठारहवें नंबर क्वेश्चन में जो दिखाया गया है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है, इससे दो काम एक साथ किए जा सकते हैं। देखिए इसमें इसमें दो स्केल होते हैं, एक स्केल जो है हॉरिजॉन्टल स्केल होता है, एक वर्टिकल स्केल होता है। इसे हम गियर टूथ बर्नियर कैलिपर कहते हैं, जिसमें दो स्केल होते हैं और कुल मिला के दो बर्नियर कैलिपर एक साथ जुड़े हुए रहते हैं। इससे गियर के दांत की कॉडल थिकनेस, देखिए अभी जो देखा जो चेक हो रहा है इधर से, देखिए इधर से ये कॉडल थिकनेस चेक हो रही है, किसी भी दांते के बीच में मोटाई चेक की जा रही है। यदि हम इधर से मोटाई से ऊपर जाएंगे तो इसे हम अडेंडम बोला जाता है, तो इसमें अडेंडम भी देखिए चेक किया जा सकता है, क्योंकि दांत इस तरीके से रहता है तो किसी भी दांत का इस तरीके से जब हम सेंट्रल लाइन से ऊपर जाते हैं तो उसे अडेंडम कहते हैं। तो देखिए जिस तरीके से इसमें सेट किया गया है इसमें हम अडेंडम भी चेक कर सकते हैं और कॉडल थिकनेस भी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन, नाइनटीन क्वेश्चन, ये भी एनविल माइक्रोमीटर होता है। इस भी एनविल माइक्रोमीटर से किसी भी बॉल की व्यास को हम चेक कर सकते हैं, लेकिन एक ध्यान रखना पड़ेगा कि इसका जो भी ग्रुप होता है कितने डिग्री पर होता है। तो ज़्यादातर बच्चे इसका 90 डिग्री आंसर लगाते हैं, तो 90 डिग्री आंसर इसका नहीं है, इसका 60 डिग्री राइट आंसर हो जाएगा, 60 डिग्री इसका आंसर होता है बी एनविल। और इससे ये भी ध्यान रखना है, तो इससे किसी बॉल का जो डाया चेक किया जाता है किसी स्फेरिकल जॉब का, वो डी नहीं निकलता, इससे जो डाया निकलता है वो थ्री डी बाई टू निकलता है। ये कई बार एग्जाम में आ चुका है कि इससे जो भी डाया चेक किया जाता है भी एनविल माइक्रोमीटर से वो थ्री डी बाई टू होता है, केवल डी नहीं निकलता है। हम थ्री डी बाई टू के बराबर में जो वैल्यू निकलेगी उसको रख करके हम इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके डी की वैल्यू निकाल सकते हैं, लेकिन जो इससे आंसर आएगा वो थ्री डी बाई टू होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो है जो सीट माइक्रोमीटर बना हुआ है इसका नाम सबको आना चाहिए। कैसे समझोगे आप? सीट माइक्रोमीटर जो होता है इसके फ्रेम की गहराई अधिक होती है, जैसे इसमें लिखा हुआ है इसे सीट माइक्रोमीटर कहते हैं। उसका सिद्धांत और सिस्टम जो रहता है वो सारे माइक्रोमीटर का सेम रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को हम बोलते हैं फ्लेंज माइक्रोमीटर। इसमें देखिए दो फ्लेंज लगी हुई, फ्लेंज किसे कहते हैं आप किस तरीके से याद रखोगे? इस तरीके से चपटा जो हिस्सा होता है इस तरीके से एक हिस्सा इधर लगा हुआ एक इधर लगा हुआ, इन्हें हम फ्लेंज कहते हैं। इससे दांतों के बीच का जो गैप होता है उस गैप को हम चेक कर सकते हैं। इस फ्रेम में देखिए लिखा हुआ है जीरो से पच्चीस, ये जीरो से पच्चीस वाला होता है। इसमें दांतों के बीच के जो गैप होता है, जगह होती है, दो दांतों के बीच के गैप को चेक करने के लिए हम फ्लेंज माइक्रोमीटर का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी टू, ये जो बाईस बनी हुई है, ये बाईस कुछ लोग इसको बेंच बाईस भी कह देंगे, कुछ कह देंगे, लेकिन ये बाईस जो है ये मशीन बाईस है, इसे हम प्लेन मशीन बाईस कहते हैं। कैसे समझेंगे हम इसको? मशीन वाइज जो होती है वो टी बोल्ट से कसी जाती है। इसमें देखिए टी बोल्ट को लगाने के लिए स्लॉट बने हुए हैं। और एक दूसरी पहचान एक और होती है, इसमें हैंडल नहीं लगाया जाता है। इसमें हैंडल हम जब कसते हैं तो इसको लगा लेते हैं, वो हैंडल को हम निकाल कर रख देते हैं। क्यों निकाल के रखेंगे मशीन वाइज से हैंडल को? क्योंकि मशीन वाइज पे स्पिंडल वगैरह घूमते रहते हैं तो वो हैंडल से टकरा जाएंगे, इसलिए देखिए इसके स्पिंडल में हैंडल नहीं लगा हुआ है। तो इस तरीके से हम दो पहचान हमने बता दी है। मशीन वाइज जो होती है मशीन की टेबल पर टी बोल्ट के द्वारा कसी जाती है। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, इसमें ये ये हमारी जो है ये हैंड वाइस है, इसमें बिंग नट लगा हुआ है, इसको हम बिंग नट से समझ सकते हैं। तो हैंड वाइस में जो होता है बिंग नट होता है, ऐसी एक वाइस होती है, इसमें छोटे छोटे पार्टों को हम पकड़ सकते हैं। घड़ी सुधारने वाले छोटे चपटे पार्ट इसमें पकड़ सकते हैं। घड़ी सुधारने वाले पिन वाइस का भी यूज करते हैं, लेकिन जो कोई राउंड चीज़ होती है तो पिन वाइस में हम पकड़ सकते हैं, और कोई चपटा वाला पार्ट है तो हम उसको हैंड वाइस में पकड़ेंगे। चाबी वाले, ताले बनाने वाले इस वाइस का उपयोग करते हैं, छोटी वाइस होती है। ट्वेंटी फोर नंबर पे जो मैंने अभी बताया है कि घड़ी सुधारने वाले किस वाइस का प्रयोग करते हैं, पतली पिनों को पकड़ने के लिए पिन वाइस का उपयोग करते हैं। इस पिन वाइस में आगे दो बिट होते हैं जो छोटी छोटी पिनों को पकड़ लेते हैं। नर्लिंग किया हुआ एक पार्ट बना हुआ है, इससे हम जो आगे दो पिनें होती हैं उन दोनों पिनों को हम एडजस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो बाईस बनी हुई ये बेंच बाईस है, देखिए इसमें हैंडल लगा हुआ है, ये हैंडल सामने लगा हुआ है, और हैंडल से जो जबड़ा जुड़ा हुआ रहता है, देखिए इसमें दो जबड़े हैं, जैसे मैंने एक जबड़े को ए नाम दिया, दूसरे जबड़े को बी नाम दिया, तो ये ए जबड़ा है जो हैंडल से जुड़ा हुआ है। तो दोस्त जब हम हैंडल को इस तरीके से घुमाएंगे तो ये जबड़ा जो ए जबड़ा होता है ये आगे पीछे होता है, तो इसे हम मोबाइल जो कहते हैं, और जो हमारा बेस से जुड़ा हुआ है बी, इसे हम फिक्स जो कहते हैं। तो ये भी कभी कभार क्वेश्चन आ सकता है। एक क्वेश्चन इसमें ये आ सकता है कि जो हैंडल होता है ये जो जो हमारा ये बाईस का साइज होता है उससे कितने गुना रखा जाता है, तो ये हमारा जो हैंडल की लंबाई होती है बाईस के साइज का लगभग ढाई गुनी रखी जाती है। क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन में दिखाया गया है, इसमें हम कैसे समझेंगे, ये वर्टिकल खुल रही, देखिए इस तरीके से खुलती है, तो वर्टिकल खुलने वाली बाईस कौन सी होती है, पाइप बाईस होती है। तो एक पहचान ये हो गई। दूसरी पहचान इसमें देखिए भी ग्रुप बने हुए, तो भी ग्रुप 90 डिग्री में बने होते हैं। इसमें भी ग्रुप में क्या होता है, हमारा पाइप बन जाता है। इसमें एक क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है कि जो भी ग्रुप होते हैं ये पाइप को, जो हमारी पाइप बाइस होती है तो कितनी जगह पे पाइप को टच करते हैं, तो ये आपको समझना पड़ेगा। ये पाइप को चार जगह पर टच करते हैं, दो जगह ऊपर टच करते हैं और दो जगह नीचे टच करते हैं।
बाईस में एक क्वेश्चन और कभी कभार आ सकता है कि बाइक की बाईस की स्पिंडल में कौन सी थ्रेड होती है, तो बाईस की स्पिंडल में स्क्वायर थ्रेड होती है। Next twenty seven number question, ये ये कौन सा जो है टूल बना हुआ है, तो ये टेलीस्कोपिक गेज बना हुआ है। ये टेलीस्कोपिक गेज इधर से इधर तक होता है। इसके साइज जो होता है सबसे बड़ा साइज होता है बारह दशमलव सात एम एम से एक सौ बावन दशमलव चार एम एम तक के साइज को इंटरनल स्लॉट की चौड़ाई को या बोर की चौड़ाई को चेक कर सकता है। लेकिन ये चेक कर सकता है, माप नहीं सकता क्योंकि इसमें कोई स्केल नहीं होता है। इसमें ये दोनों स्पिंडल होते हैं, ये फिक्स फिक्स है ये वाला और ये मूविल वाला होता है। इन दोनों को हम घटा बढ़ा सकते हैं। ये जो मूविल वाला होता है, फिक्स वाला तो फिक्स ही रहेगा। तो इसको जब इसमें साइज भर जाता है, जैसे मान लीजिए किसी स्लॉट में इस तरीके से आ गया, इसको जाके हम आउटसाइड माइक्रोमीटर में इसको फिट करके इसके साइज का हम पता लगा सकते हैं। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन, ये जो है ये स्ट्रेट एज बने हुए हैं, स्ट्रेट एज को जो है स्ट्रेटनेस को चेक करते हैं सतह की। तो ये साधारण स्ट्रेट एज होता है जो हमारा ये जिसमें मैंने सर्किल बनाया है, ये कास्ट आयरन स्ट्रेट एज होता है, जिससे सतह की समतलता को हम चेक करते हैं। इसमें एक किनारा बेवल होता है जिससे एक्यूरेसी बढ़ाई जाती है। जितना किनारा बेवल होगा उतना लाइन कॉन्टैक्ट बनेगा और उसकी सतह की फिनिशिंग उतनी अच्छी होगी और सतह का सीधापन भी उतना ही अच्छा होगा। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन में मैंने एक हैमर का चित्र दिखाया है। ये हमारा वॉल पेन हैमर है जो हमें सी नंबर से पता चल रहा है क्योंकि इसकी पेन जो है वॉल की शेप में बनी हुई है। ये जो है हैंडल ये आई होल के लिए दिखा रहा है, ये कि हमारा हैंडल इस आई होल में लगा हुआ है। ये बी नंबर जो चीक को दिखा रहा है और इसमें जो डी नंबर है ये फेस को दिखा रहा है, ई नंबर हैंडल को दिखा रहा है। ये वॉल पेन हैमर है जिसका उपयोग रिफ्टिंग में उपयोग करते हैं। इसके बाद थर्टी नंबर क्वेश्चन में जो है ये स्विवल बेस वाइस है, जिसमें हमारा बेस में देखिए ये 360 डिग्री में ग्रेजुएशन रहती है, इसको हम बेस में घुमा सकते हैं। तो जब किसी जॉब को घुमाकर कई डायरेक्शन में हमें ले जाना होता है तो स्विवल बेस वाइस का उपयोग करते हैं। यानी कि प्लेन मशीन वाइस जो होती है वो घूमती नहीं है, और स्विवल बेस वाइस होती है उसका बेस घूमता है। जो इसमें देख लीजिए सी है, स्पिंडल है, डी है, मोबिल जो है इसकी बी नंबर पे जॉ प्लेट है, इसके सामने जॉ प्लेटें लगी होती हैं। और जो इसमें जो ये नंबर बना हुआ है फिक्स जो बना हुआ है और ई नंबर जो बेस है। नेक्स्ट थर्टी वन नंबर क्वेश्चन, इसमें हेक्सा फ्रेम दिखाया गया। तो सबसे पहले हमें हेक्सा फ्रेम बताना पड़ेगा क्या है। तो इसमें देखिए तीन पिनें लगी हुई हैं, तो ये एडजस्टेबल हेक्सा फ्रेम है। और ये कैसा ग्रिप वाला है, इसमें देखिए इसका हैंडल जो है क्लोज्ड ग्रिप में है, इसमें हमारा हाथ क्लोज ग्रिप में रहेगा। तो इस हेक्सा फ्रेम का नाम होगा closed grip adjustable hexa frame. इसमें जो बी नंबर पे बिंगनट लगा हुआ है, ये रिटेनिंग पिन है सी नंबर पे, और ये blade D number blade holder है, और ये ए नंबर पे बना हुआ है। ए नंबर पे ये फ्रेम का इसे नेक बोलते हैं, ये चाहो तो नेक कह सकते हो और फ्रेम कह सकते हो। नेक्स्ट थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, इसमें एक हैमर दिखाया गया है कि कौन सा हैमर है। तो इस हैमर में हैंडल नहीं लगा है, मैं इसमें हैंडल लगा देता हूँ। इस तरीके से इसमें जैसे ही हम हैंडल लगाएंगे तो ये हैमर का निर्माण हो जाएगा। देखिए हैंडल के क्रॉस में पिन है, तो इस हैमर को हम क्रॉस पिन हैमर कहते हैं। इसमें चैनल और नाली बनाने के लिए इस हैमर का उपयोग करते हैं।
थर्टी थ्री नंबर पे एक बहुत ही वजनदार हैमर दिखाया गया है। जिस तरीके से आप भी यदि पढ़ाई करोगे तो आप भी वजनदार बन सकते हैं, क्योंकि आपकी बातों पर अभी कोई विश्वास नहीं कर रहा होगा, क्योंकि अभी आप बेरोजगार हो। जब आप रोजगार मिल जाएगा तो आपकी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बात पर विश्वास किया जाएगा। तो इसीलिए आप भी इस हैमर की तरह वजनदार बनिए। इस हैमर का नाम है स्लेज हैमर। इसमें दोनों ही फेस होते हैं और इसका जो वजन होता है वो दो से दस किलो या पाँच से पच्चीस पाउंड होता है। इसका उपयोग भारी चोट लगाने के लिए उपयोग करते हैं। इसके हैंडल की जो लंबाई होती है वो छः सौ से नौ सौ एम एम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें फिर मैंने दो हैमर दिखाए हैं आपको, जो हैमर से पहचानना है आपको, क्योंकि पहचान से आ सकता है। तो जो पहले नंबर पर बना हुआ है ये बॉल पेन हैमर है और दूसरे नंबर पर स्ट्रेट पेन हैमर बना हुआ है। तो इस तरीके से अपने बहुत सारे हैमर हो जाएंगे। ये जो बना हुआ है ये इसमें देखिए सबसे पहले ये चार पैर हैं, इसको टेबल जैसा दिख रहा है, तो इसे हम मार्किंग ऑफ टेबल कहते हैं। मार्किंग ऑफ टेबल क्यों कह सकते हैं, सरफेस प्लेट क्यों नहीं कहेंगे? सरफेस प्लेट जो होती है उसका जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, ये ऊपर वाला हिस्सा ये प्लेन होता है, क्योंकि इसे हम इस पे हमें सतह को चेक करना है सरफेस प्लेट पर। इस पे हमें क्या करना है, सतह को चेक नहीं करना है इस वाले पे, इस पे हमें जॉब को रखकर मार्किंग करनी है। तो इसमें जो लाइनें खींची हुई होती हैं ये लाइनें हमारे जॉब को रखने में हेल्प करती हैं और इससे हम रख करके इस पे जॉब को रखकर मार्किंग कर सकते हैं। तो इसे हम मार्किंग ऑफ टेबल कहते हैं। इसके बाद जो है वी ब्लॉक बना हुआ है। वी ब्लॉक कई तरीके के होते हैं, किसी में साइड में स्लॉट भी रहते हैं। तो ये जो साधारण सिंगल लेवल वी ब्लॉक है, इसमें ग्रिप नहीं है साइड में, तो इसे हम सिंगल लेवल वी ब्लॉक ही कहेंगे। इसका ये ऊपर वाला जो कोण होता है ये 90 डिग्री होता है। इसमें हम किसी सिलेंड्रिकल रॉड को रखकर क्लैंपिंग कर सकते हैं, किसी दूसरे साधन से क्लैंप कर सकते हैं, जैसे सी क्लैंप वगैरह होते हैं, या इसमें जॉब को चाहो तो सीधे रख भी सकते हैं और इसे हम वी ब्लॉक के नाम से जानते हैं। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, इसमें डिवाइडर दिखाया गया है। डिवाइडर का क्वेश्चन हमेशा आता है कि डिवाइडर का क्या कार्य होता है। छोटे वृत्त एवं चाप बनाने के लिए हम डिवाइडर का उपयोग करते हैं। इस डिवाइडर का क्या नाम है? इस डिवाइडर का नाम है स्प्रिंग ज्वाइंट डिवाइडर, क्योंकि इसमें ऊपर स्प्रिंग लगी हुई है। इसके पॉइंट जो है तेज नोकदार होने चाहिए, मुड़े हुए नहीं होने चाहिए। तो देख लीजिए इसके पॉइंट नोकदार हैं तेज। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन, इसमें दिखाए गए हैं कैलीपर। देखिए कैलीपर में जो पॉइंट है इसके मुड़े हुए बने हुए हैं दोनों, और उसमें सीधे बने हुए थे। तो हम कैलीपर और डिवाइडर में समझेंगे। डिवाइडर की नोक तेज धार वाली होती है और कैलीपर की नोक जो होती है मुड़ी हुई रहती है। तो इसमें जो है दो कैलीपर बने हुए हैं, इसमें ऊपर स्प्रिंग लगी हुई है जो स्प्रिंग ज्वाइंट कैलीपर है, और ये हमारा रिबिट ज्वाइंट कैलीपर है, इसमें रिबिट लगी हुई है। लेकिन दोनों कैलीपर हमारे जॉब के बाहरी साइज को ही चेक करेंगे। देख लीजिए इसमें जॉब के बाहरी साइज को ही चेक करेंगे, इसलिए हम इसे आउटसाइड कैलीपर कहेंगे। तो पहले का नाम होगा स्प्रिंग ज्वाइंट आउटसाइड कैलीपर और दूसरे का नाम होगा firm joint outside caliper. Next question, देखिए इसमें भी दो दिखाए गए हैं, इसमें भी एक स्प्रिंग जॉइंट है और एक रिबिट जॉइंट है, लेकिन ये किसी भी स्लॉट के अंदर की माप लेंगे तो हम इसे इनसाइड कैलिपर कहेंगे। तो पहला होगा स्प्रिंग जॉइंट इनसाइड कैलिपर, दूसरा होगा फर्म या रिबिट जॉइंट इनसाइड कैलिपर। लेकिन इनमें थोड़ा सा एक याद करने वाली बात है, क्या याद करने वाली बात है कि इनसाइड कैलिपर जो है, देखिए इसमें अंदर का माप ले रहा है लेकिन लेग बाहर की तरफ है, और जो मैंने पहले नंबर पे दिखाया था ये बाहर की माप ले रहा था तो लेग अंदर की तरफ होती है, तो इस तरीके से उल्टा चलता है। जो बाहर का माप लेता है उसकी लेग अंदर होती है और जो अंदर का माप लेता है उसकी लेग देखिए इसमें लेग बाहर की तरफ होती है। तो एक क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। चालीस नंबर क्वेश्चन, इसमें एक मैंने काम दिखाया गया है, ये किस कैलिपर का काम है। तो जिस कैलिपर की एक लेग सीधी होती है और एक लेग मुड़ी हुई होती है उस कैलिपर को ना तो हम इनसाइड कहते हैं ना आउटसाइड कहते हैं, उसको कहते हैं हम जेनी कैलिपर। तो जेनी कैलिपर की एक लेग देखिए मुड़ी हुई लेग जो सपोर्ट कर रही है और सीधी लेग लाइन खींच रही है, तो इस तरीके से इस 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 सिरे के सहारे, जॉब के इस बाहरी सिरे के सहारे हम सतह पर लाइन खींचते जा रहे हैं। तो इस जेनी कैलिपर का यही काम होता है, किसी जॉब के सहारे हम सतह पर लाइनें खींच सकते हैं, समांतर लाइनें भी खींच सकते हैं। ये जो हमारा है ये बेल पंच है, बेल पंच से किसी भी सिलेंड्रिकल जॉब, इस तरीके से सिलेंड्रिकल जॉब के सेंटर पे पंचिंग की जा सकती है। इस तरीके से रहता है, बीच में एक पिन रहती है, ऊपर से हम दबा देते हैं तो ये सेंटर में एक पॉइंट का निशान बना देता है। 42 नंबर क्वेश्चन, इसमें एक साइन बना हुआ है कि इसमें साइन दिखाया जा रहा है कि व्यक्ति को चश्मा लगाना चाहिए और ये कि सर्किल के अंदर बना हुआ है। तो जो हमारे सेफ्टी साइन होते हैं वो चार तरीके के साइन होते हैं। पहला होता है जो आदेशात्मक होता है, दूसरा निषेधात्मक होता है, तीसरा वार्निंग होता है, चौथा इन्फॉर्मेशन होता है। तो जो हमारा मैंडेटरी आदेशात्मक साइन होता है वो सर्किल के अंदर बनता है। तो ये आदेशात्मक मतलब होता है हमें इसका उपयोग करना है, इसे मैंडेटरी साइन या आदेशात्मक साइन कहते हैं। नेक्स्ट जो है जो ट्रायंगल के अंदर दिखाया गया है इसे हम वार्निंग साइन कहते हैं, जिसका मतलब होता है चेतावनी साइन। इसको हमें चेतावनी अर्थात वार्निंग में रहना है, ये ट्रायंगल के अंदर बना होता है जो आग दिखाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये इन्फॉर्मेशन साइन बना हुआ है जो स्क्वायर के अंदर बनाया गया है। इसमें पहले में दिखाया जा रहा है कि इसमें प्लस का साइन बना है, ये प्लस का साइन होता है, ये ये जो रहता है ये रेड रंग का रहता है, तो इससे पता चल जाता है कि फर्स्ट एड है। और इस इधर एग्जिट लिखा हुआ है, एग्जिट का मतलब होता है ये जानकारी हमें दे रहा है, इन्फॉर्मेशन हमें दे रहा है कि हमें बाहर निकलना है, तो इन्फॉर्मेशन साइन स्क्वायर के अंदर होता है। और एक साइन जो होता है सर्किल के अंदर बनाते हैं लेकिन एक सिलेंट लाइन खींच देते हैं, इसे हम प्रोहिबिटेड साइन या निषेध साइन कहते हैं। तिरछी डंडी का मतलब होता है इसका उपयोग हमें नहीं करना है, अर्थात धूम्रपान नहीं करना है। तो ये चार साइन मैंने अभी अभी बता दिए। इसका 46 नंबर क्वेश्चन में भी मैंने एक प्रोहिबिशन साइन बताया जिसे निषेध साइन कहते हैं। इस चित्र को देखकर हमें ये समझना है कि आग पर जो है ये बाल्टी बनी हुई है, अर्थात पानी नहीं डालना है। किस आग पर पानी नहीं डालना है हमें? ऑयल फायर पर कभी पानी नहीं डालना है। तो ये ऑयल फायर के लिए इस साइन का उपयोग किया जाता है कि हम ऑयल वाली आग पर कभी भी पानी का उपयोग नहीं करते हैं। नेक्स्ट 47 नंबर क्वेश्चन, इसमें कृत्रिम श्वास देने की विधि दिखाई गई है, जिसमें एक व्यक्ति जो मूर्छित हो गया है, उसमें उसको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो ये जो ये व्यक्ति बैठा हुआ है, ये व्यक्ति, तो ये व्यक्ति क्या कर रहा है, इसको इसके सीने पर इसको हाथ रख के इसके सीने को दबाएगा और जब जब इसका दबाएगा तो इसकी सांस जो है नाक से बाहर निकल जाएगी। और जब ये प्रेशर को कम करेगा तो सांस सांस जो होगी वो नाक से अंदर जाएगी। तो ये क्रिया को लगभग एक मिनट में दस से पंद्रह बार करेगा तो इस क्रिया से ये सांस लेने में जो दिक्कत हो रही है उस समस्या की पूर्ति हो जाएगी। इसे कृत्रिम श्वास देने की विधि कहते हैं। इस चित्र में जो है एक वेल्डिंग मेथड दिखाया गया है कि वेल्ड गैस वेल्डिंग किस तरीके से करते हैं। तो मैं बता देता हूँ कौन सा सिंबल क्या है। जो इधर पे ये डी दिखा रहा है, ये दिखा रहा है वेल्डिंग बीड कि इस तरफ से वेल्डिंग होती चली जा रही है, ये वेल्डिंग बीड कहते हैं, कई बार एग्जाम में आ चुका है। जो सी है ये नोजल को दिखा रहा है, ये नोजल से आग निकल रही है और ये ये हो रहा है, ये ये हमारा इलेक्ट्रोड को दिखा रहा है। और जो नीचे बना हुआ है ये इसमें ई दिखा ई लिखा हुआ है, ई ये हमारा मोल्टन पूल है, मोल्टन पूल इस तरीके से जहाँ पर हमारी धातु पिघलती है उसे मोल्टन पूल कहते हैं। एफ जो है हमारा जॉब है, इस पर हम जॉइंट लगा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 49 नंबर क्वेश्चन, ये है फायर एक्सटिंग्विशर दिखाया गया है, ये लाल रंग का होता है, रेड रंग का होता है। इसमें लिखिए लिखा हुआ है सी ओ टू एक्सटिंग्विशर। हम इसको किससे पहचानेंगे? जिस एक्सटिंग्विशर में एक कोनिकल पीक लगी रहती है जिससे हमारी ऑक्सीजन जो है, सॉरी सी ओ टू जो है सीधी आग पर पहुंचती है, आग को बुझा देती है। इस तरीके से एक माइक की तरह हिस्सा लगा होता है, उसे हम सी ओ टू एक्सटिंग्विशर कहते हैं। तो ये सी ओ टू एक्सटिंग्विशर उस उसमें ऊपर एक लीवर लगा हुआ है, देख लीजिए इसमें एक लीवर है जिससे लीवर को दबा करके हम इस सी ओ टू को बाहर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट फिफ्टी नंबर क्वेश्चन में इसमें एक फिट दिखाया गया है, तो फिट को हम कैसे समझते हैं? तीन प्रकार के फिट होते हैं, clearance fit, transition fit, interference fit. तो हम चित्र से कैसे समझ सकते हैं कि हमारा कौन सा फिट है? तो देख लीजिए इसमें होल का साइज देखिए, होल का साइज ये है और शाफ्ट का साइज ये है। तो इसमें हमारा शाफ्ट का जो है ये साइज होल से ऊपर जा रहा है, तो इसमें इंटरफेरेंस फिट होगा। और जब ये साइज नीचे आ जाएगा बिल्कुल तो ये क्लियरेंस फिट होगा, और जब ये बराबर बराबर में रहेगा बिल्कुल इधर से तो ट्रांजिशन फिट होगा। तो इस तरीके से जो हमारा ये चित्र बना हुआ है इसमें इंटरफेरेंस फिट है। तो दोस्त ये रहे हमारे पिक्चर के फिफ्टी क्वेश्चन। तो इसी तरीके से आप हमारा वीडियो देखते रहें और जानकारी लेते रहें और आप अपनी लाइफ में सफल हों। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं। आज के लिए इतना ही। Okay, bye bye.